मुस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीड सिदार्शुकला की मौत से टूटी रश्मी देसाई किया उनके लिए ये पोस्ट सिदार्शुकला का हाट अटेक के चलते हैं निधन हो गया सिदार्श के निधन के खबर मुबई के कूपर हॉस्पिटल ने दी इस खबर के आने के बाद से फैन से लेकर टीवी और फिल्म इंटस्ट्री में शोग की लहर दोड़ गई है सिदार्श के मौत पर सभी दुख जता रहे हैं फैन सरूर हैं तो वहीं पर रश्मी देसाई भी पूरी तरीके से टूट गई है रश्मी देसाई ने सिदार्श उकला की मौत की खबर सुनने के बाद एक टूटे हुए दिल की इमोजी शेयर की है सिर्फ टूटे हुए दिल की इमोजी और कुछ भी लिखा नहीं है उनोंने यकीना आपको अंदाजा लगा सकते हैं कि रश्मी देसाई कितनी ज़्यादा टूटी हुई है रश्मी और सिदार्थ बिग बॉस में नजराय थे साथ में इससे पहले दोनों ने सीरियल दिल से दिल तक में भी काम किया था इस सीरियल में सिदार शुकला और रश्मी देसाई की जोड़ी को बहुत पसंद किया था इतना ही नहीं उनके एफैक की भी अफ़वाएं भी खुब बुड़ी थी इस शो में उनके साथ जैस्मिन भसीन भी थी वहीं बात करें बिग बॉस की तो बिग बॉस 13 में दोनों अकसर लड़ाई करते हुए देखे जाते थे दोनों ने कहा था कि वो दोस्त नहीं है बलके सिर्फ एक को स्टार रही है दोनों ने हिंट भी दिया था कि किसी बात के चलते दोनों के बीच दोस्ती खराब हो गई थी बिग बॉस 13 के गड़ में सिदा शुकला और रश्मी देसाई टास्क के दोरान अक्सर ही लड़ाई किया करते थे सिदा शुकला ने बिग बॉस 13 को जीता मही रश्मी ने भी उन्हें कड़ा मुकाबला दिया था अब सिदा शुकला के जाने के बाद बिग बॉस की पूर्व कंटेस्टेंट्स और इंडर्स्ट्री से जोड़े उनके साधी उन्हें याद कर रही है और ऐसे में रश्मी देसाइब पूरी तरीके से टूटी नजर आई इस वीडियो में पसकता है